आज आपको इस टॉपिक पे बात करना चाहता हूँ कि अपने घर को आप एक मंदिर जैसा कैसे बना सकते हो, जहाँ पे आप स्वयं बहुत अच्छा महसूस करें, आपके परिवारजन बहुत खुश हो, सुखी रहे, पीसफुल रहे, शांति के साथ ज़िंदगी बिताएँ और समृद्धि धीरे धीरे मिलता रहे और प्लस जो भी आपके घर में आए उनको भी बहुत अच्छा लगे, पॉजिटिव लगे और डेफिनेटली जब वो जाए तो बहुत पॉजिटिव एनर्जी लेके जाए और उनकी भी ऑरा इतना अच्छा हो जाए कि वो भी सिर्फ और सिर्फ पॉजिटिव चीजों को ही आकर्षित करे और वो कहे कि आपके घर आके बहुत अच्छा लगता है और बार बार आना चाहे, राइट। सो क्योंकि मैं उसी से रिलेटेड हूँ तो मैं जस्ट एग्जांपल दूंगा और मैक्सिमम लोग उससे जुड़े हैं तो डेफिनेटली आप एसोसिएट कर पाएंगे, रिलेट कर पाएंगे। आप सोच के देखिए कि जब आप मंदिर जाते हैं तो मंदिर में आप ऐसा क्या ऑब्जर्व करते हैं और क्या आपने अपने आप को उस मंदिर में ऑब्जर्व किया है? जस्ट फ्लैशबैक में जाइए, जब भी आप किसी बाहर के मंदिर में, किसी बड़े मंदिर में गए हो तो आपने अपने आप को देखा होगा कि आपकी अपनी जो you know nature है, आपका जो कैरेक्टर है वो कुछ हद तक बदल जाता है। वो घर पे शायद अलग होते हैं, सड़क पे शायद अलग होते हैं, लेकिन आप मंदिर में टोटली अलग बन जाते हैं, you know बहुत ही बहुत ही भक्त बन जाते हैं, बहुत ही सोबर बन जाते हैं, बहुत ही पॉजिटिव बन जाते हैं, राइट। ठीक है। सो ये ये जो ये जो बात है उसको थोड़ा समझने की कोशिश करें। और मंदिर में आप बहुत अच्छा ट्रीट करते हैं सबको, सबको मीन्स इंसान को, सबको मीन्स चीजों को, ओके, वहां के हर एक वस्तुओं को आप बहुत अच्छे से ट्रीट करते हैं। जैसे ही आप जाएंगे तो आपने जूते चप्पल आप बहुत सलीके से रखते हैं, ऐसा नहीं कि फेंक के रख देते हैं, सलीके से रखते हैं या रखवाते हैं, आपने देखा होगा। उसके बाद हाथ पैर धो के आप बड़े सलीके से अंदर जाते हैं, लाइन में खड़े होते हैं तो बड़े सलीके से खड़े होते हैं। फोन भी आएगा तो आप, फोन जैसे ही आता है तो आप बोलते हो कि मैं मंदिर में हूँ, मैं अभी पूजा कर रहा हूँ या खड़ा हूँ या फिर मैं दर्शन कर रहा हूँ और मैं बाद में बात करूंगा। आप वहां पे जोर से बात नहीं करते, अपने धंधे की बात नहीं करते, आप वहां पे टेंशन की बातें नहीं करते, वहां पे जोर जोर से नहीं बोलते, गुस्सा नहीं करते, you know, और डेफिनेटली गाली गलौज नहीं करते, राइट। लेकिन लेकिन आप अगर घर पे होते हो, अगर आपका फोन आता है तो आप जोर से भी बोल देते हो, गुस्सा भी कर जाते हो और कई बार गलत बातें भी मुंह से निकल जाती है, राइट। लेकिन मंदिर में ऐसा नहीं होता है। मैं क्या मैं क्या समझा रहा हूँ कि आप घर में वो पर्टिकुलर एनर्जी कैसे क्रिएट कर सकते हो, तो उसके लिए समझना तो पड़ेगा ना कि मंदिर में वो एनर्जी कैसे क्रिएट होती है। देखो, मंदिर में भगवान का एक वास है, ये हम उस चीज को रिप्लेस नहीं कर सकते, ओके। अगर वो एनर्जी चाहिए जो डिवाइन एनर्जी है, उस ईश्वर से, भगवान से आपकी जो भी इष्ट देव है उनसे आपको चाहिए तो उसके लिए तो आपको जाना पड़ेगा। बट मैं बोल रहा हूँ कि महीने में एक बार या छह महीने में एक बार आप वहाँ जाते हैं फॉर एग्जाम्पल, या हफ्ते में एक बार जाते हैं, तो डेली जो आप घर पे रहते हो वहां पे भी तो यह माहौल बनना चाहिए ना, तभी तो एनर्जी ठीक होगी। एक तरफ आप एनर्जी खराब करते रहो, फिर उसके बाद ठीक करने के लिए वहां जाना पड़े, तो ये तो मजबूरी हुई ना, ये तो आप वहां पे रिपेयर कराने के लिए जा रहे हैं, तो, तो वो तो आप तो स्वार्थ से जा रहे हैं, ये जरूरी नहीं है। आप दोनों तरफ पॉजिटिव रहें, ओके, यहाँ पे भी पॉजिटिव रहें, वहां पे भी पॉजिटिव रहें, और वहां पे जाए तो सिर्फ और सिर्फ हाथ जोड़ के thank you बोलने जाएं, कोई मांगने की जरूरत नहीं है, कुछ भी अलग से डिमांड करने की जरूरत नहीं। ऐसा मैं करता हूँ, ऐसा हम करते हैं, राइट। तो हम जब जाते हैं तो सिर्फ thank you बोलते हैं, वहां से कुछ और हमें कुछ नहीं चाहिए, राइट। वहां पे जाते हैं, थोड़ी देर बैठते हैं, नमस्ते करते हैं, thank you बोलते हैं और खुशी खुशी आते हैं, स्माइल करते हैं, खुश होते हैं। कभी कभी आंख से आंसू आता है, you know, बहुत ही पॉजिटिव वाइब्स आता है। तो वो क्यों होता है? क्योंकि वहां की एक अलग ही डिवाइन पावर होता है। लेकिन वहां पे जो आपका ट्रीटमेंट होता है, आप जिस तरीके से वहां पे बिहेव करते हैं, that matters. तो अब आप वापस जाइए मंदिर में, आप कैसे बिहेव करते हो। चप्पल आपने उतारी, मंदिर में सीढ़ियों को आपने ऐसे नमस्ते करते हुए गए, ऊपर गए तो मंदिर का घंटा ढंग करके बजाया, फिर आपने बड़े श्रद्धा से नमस्ते किया, फिर आप लाइन पे खड़े हुए और लाइन में बड़े पेशेंस के साथ, सब्र के साथ आप वेट करते हो अपनी बारी का, कोई जल्दी नहीं, बस होता रहे, चलता रहे। और वहां पहुंचने पर आप हर चीज को प्रणाम करते हो, दंडवत प्रणाम करते हो, आप ऐसे चक्कर लगाते हो, राइट, और हर जगह को आप नमस्ते करते हो और वहां की हर एक चीज पूजनीय होता है। आप किसी चीज को लात नहीं मारते, किसी चीज को ऐसे नहीं फेंक देते, आपने ध्यान दिया होगा। लेकिन जब आप अपने घर पे होते हैं तो वहां पे माहौल बदल जाता है, वहां पे ट्रीटमेंट बदल जाता है, वहां पे बिहेवियर चेंज हो जाता है। ओके, सो अगर घर को भी मंदिर जैसा बनाना हो तो मूर्ति स्थापना करना जरूरी नहीं, बाहर घंटा लगाना नहीं है कि घंटा दबा के कोई आएंगे तो आप लोग बोलेंगे कि मंदिर है, नो, उसकी बात नहीं कर रहा हूं मैं, इनर एनर्जी की बात कर रहा हूं। और उसके लिए एक डिसिप्लिन होना चाहिए, आपको एक काइंड ऑफ नेचर जो आप वहां पे you know maintain करते हो, वो जो कैरेक्टर आप वहां शो करते हो, सेम कैरेक्टर आपका घर पे भी होना चाहिए कि आप वहां की हर एक चीज को नमस्ते करो, पूजा करो, किसी को पैर नहीं मारो, किसी को लात नहीं मारो, किसी भी चीज को आप किसी भी तरीके से ट्रीट मत करो, हर एक चीज को बहुत ही इज्जत से, सम्मान से, ढंग से ट्रीट करो। जब आप ऐसा करेंगे तो हर एक चीज पूजनीय हो जाएगा। और चूंकि everything in this world is made up of atom, हर एक के अंदर अणु होता है, इसीलिए हमारे uh, धर्म में कहा जाता है कि हर एक चीज में ईश्वर का वास होता है, कण कण में ईश्वर का वास होता है। तो ईश्वर का वास मतलब वो जो एटम है, वो जो अणु है, वो जो स्मॉलेस्ट पार्टिकल है, वो तो सब में होता है। आपके स्किन को भी अगर you know टुकड़ा लिया जाए और उसको टुकड़े टुकड़े करके देखा जाए तो माइक्रोस्कोपिक लेवल में सबसे स्मॉलेस्ट पार्टिकल एटम होता है, और उस एटम के अंदर भी अगर आप जाओ तो इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन होता है। तो सेम चीज हर चीज में होता है। जैसे कि इस पेन की बात करूंगा तो इस पेन के भी अगर एक टुकड़े को लिया जाए और सबसे स्मॉलेस्ट पार्टिकल को माइक्रोस्कोप में देखा जाए तो इसके अंदर भी एटम होता है, और एटम के अंदर इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन और वेरी पावरफुल एनर्जी एक दूसरे की तरफ मूव कर रहे होते हैं, और वही एनर्जी है। सो उस एनर्जी को आप कैसे ट्रीट करते हैं, उससे वो चीज आपके लिए या तो फेवरेबल बनता है या तो वो आपके अगेंस्ट में जाता है। इसीलिए हमारे धर्म ग्रंथ में लिखा गया है, you know, और पुराने हम अपने स्क्रिप्चर्स को पढ़ते हैं या महाभारत को पढ़ते हैं, you know, सुनते हैं, तो हम देखते हैं कि भगवान श्री कृष्ण जो है अपने हर एक चीज को नाम देते थे। मैं चीजों की बात करूंगा या तो मैं बात करूंगा जैसे उनके घोड़े थे उनका नाम होगा, उनका जो रथ था उनका नाम उन्होंने दिया था, उसी तरीके से उन्होंने जो उनका चक्र था उसका नाम रखा हुआ था जैसे सुदर्शन। ये जो ये जो बातें हैं ये हमने एक्चुअली सुना है, लेकिन हम उसको मानते नहीं हैं। लेकिन हम अगर अपने बचपन की तरफ जाएं, ओके, थोड़ा सा आप फ्लैशबैक में जाएं, 20 साल, 25 साल, 30 साल पुराने अपने जमाने में जाएं, अगर कोई समझ सकते हैं, तो कोई भी चीज हमारे घर पे आती थी तो हम उसकी पूजा करते थे। जैसे पुराने जमाने में रेडियो आता था बड़े बड़े, तो रेडियो खरीद के लाया जाता था, जो जमाने में बहुत बड़ी बात थी, तो उसकी पूजा आरती की जाती थी। उसके बाद टीवी आता था तो टीवी को भी हम ऐसे ही पूजते थे। और कोई साइकिल खरीदते थे, कोई बाइक खरीदता है आज के डेट में या कार लेता है तो हम पूजा नहीं करते। तो कार और बाइक की तो हम पूजा करते हैं, क्यों? क्योंकि डर होता है कि एक्सीडेंट ना हो जाए। लेकिन दूसरी चीजों को क्यों हम ऐसे ट्रीट नहीं करते? इसीलिए हर एक चीज को वैसे ही ट्रीट करना चाहिए, क्योंकि उसके अंदर भी ईश्वर का वास है। और जब आप हर एक चीज को ऐसे ट्रीट करेंगे तो वो पूजनीय हो जाएगा, वो पवित्र हो जाएगा, वो पावरफुल हो जाएगा, और फिर वो आपके साथ एक कम्युनिकेशन करेगा और वो आपके लिए हमेशा फेवरेबल बन जाएगा। तो चीजें आपकी खराब नहीं होगी। जैसे अगर आपकी कोई इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स वगैरह हो तो उसको भी आप बड़े प्यार से रख सकते हो, उसका नाम अलग से रख सकते हो, और उसको आप एक ट्रीट करोगे इस तरीके से तो वो बहुत अच्छे से काम करता है, इतना कि वो कभी खराब ही ना हो, कभी चोरी ना हो, कभी गुम ना हो। ठीक है, तो कुल मिला के आपको अपनी एनर्जी को ठीक करना है जब आप घर पे होते हो। दूसरी बात, पानी का साइंस मैंने समझा है था, तो आपके घर में जो भी पानी यूज होता है वो पूरी तरह से यूज होता है डेली बेसिस पर, सुबह से लेकर रात तक यूज होता है, नहाने के लिए, धोने के लिए, बर्तन मांजने के लिए, पीने के लिए, खाने के लिए। तो ये जो पानी है बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है आपके घर में।
मंदिर में भी सेम चीज रहता है, प्रसाद में, पंचामृत में डेफिनेटली वो एनर्जी रहती है, तो वो पानी यूज होता है, राइट। उसी चीज को हम खाते हैं तो प्रसाद बोलते हैं, उसी चीज को पीते हैं तो पंचामृत बोलते हैं। तो सेम चीज आप घर पे भी करो, तो उसके लिए आप हमेशा उसको चार्ज करते रहो ये नहीं कह रहा हूँ, लेकिन आपकी थॉट प्रोसेस ही इतना पॉजिटिव हो कि वो ऑटोमेटिकली चार्ज रहे पॉजिटिव एनर्जी से, तो कितना अच्छा हो। तो उसके लिए डेफिनेटली आपके थॉट प्रोसेस में, आपके बिलीफ में ये होना चाहिए कि घर में भी आप वैसा ही करो जैसा आप मंदिर में ट्रीट करते हो। तो क्या नहीं करना चाहिए? डेफिनेटली आपको गुस्सा नहीं करना चाहिए, इरिटेट नहीं होना चाहिए, जोर से नहीं बोलना चाहिए, झगड़ा नहीं करना चाहिए, किसी की बुराई नहीं करनी चाहिए, और डेफिनेटली शोक नहीं मनाना चाहिए, अपने घर को कोप भवन नहीं बनाना चाहिए। कोप भवन वर्ड सुना होगा आपने, पुराने जमाने में राजा राजाओं के राजमहल में होता क्या था कि एक अलग से एक महल होता था जहां पे रानियां कोप करने के लिए जाते थे, शोक मनाने के लिए, गुस्सा करने के लिए, इरिटेट होने के लिए जाते थे। उसको कोप भवन बोलते थे कि कहाँ है रानी, आजकल कोप भवन में। राजा समझ जाते हैं कि अभी कुछ गुस्सा है, कुछ हमसे रूठे हुए। वो वहां पे क्यों रहते थे? क्योंकि यहाँ पे, यहाँ का माहौल नहीं खराब करना, यहाँ की पॉजिटिविटी आपकी डिस्टर्ब नहीं होनी चाहिए। इसके लिए उन्होंने बोला कि जो नेगेटिविटी करनी है करो, अलग है, कोप भवन अलग है आपका। अब आपके घर में ऐसा कोप भवन तो होगा नहीं, राइट। इसीलिए आप पूरे घर को, जो भी आपका two B H K, three B H K, four B H K, जो भी आपका घर है, उसमें आपको एक ऐसा माहौल क्रिएट करना है जो कि पॉजिटिव हो। तो घर के अंदर कोई आए, भले ही घंटी बजा के ना आए, लेकिन ट्रीटमेंट ऐसे ही होना चाहिए। चप्पल सही तरीके से सलीके से रखा होना चाहिए, जूते बाहर होने चाहिए, और जब आप अंदर आओ तो आपका वो ट्रीटमेंट होना चाहिए, आपकी बॉडी लैंग्वेज वैसा होना चाहिए कि आप एक्चुअली में भगवान के घर बैठे हो, और तब आपको बुरी बात नहीं बोलनी है, बुरी बात नहीं सोचनी है, गुस्सा नहीं करना है, इरिटेट नहीं करना है, और सामान को, जो भी चीजें आपकी घर की है सब पूजनीय है, आपने खरीदा है भाई, वह आपका है, तो उसको सही तरीके से ट्रीट करो, सबसे प्यार करो, सबके साथ में एक पॉजिटिव रिलेशनशिप क्रिएट करो। जब ये आप करेंगे तो आपका घर पवित्र हो जाएगा, पॉजिटिव एनर्जी से भर जाएगा। लेकिन इस चीज के लिए आपको खुद वो डिसिप्लिन क्रिएट करना पड़ेगा। जो you know जो मदर्स हैं या वाइफ्स हैं जो घर में, जिनसे मैं अभी बात कर रहा हूँ, जैसे कीर्ति हुई है या फिर बहुत सारे लोग हैं, राइट, आप लोग तो डेफिनेटली मेक श्योर कर सकते हो क्योंकि आप उस घर की धूर हो, you know, आप डिसिप्लिन क्रिएट कर सकते हो, आप वहां पे मैक्सिमम टाइम रहते हो, तो आप वो डिसिप्लिन शुरू करो। I am talking to the uh, ladies first, okay? And then the male part. Of course, फिर मेल को भी एजुकेटेड होना चाहिए क्योंकि आपको भी तो घर में शांति चाहिए, प्यार चाहिए, ओके? आपको भी समृद्धि चाहिए। तो ये तभी होगा जब सभी लोग पॉजिटिव रहे, शांत रहे और घर में नेगेटिविटी क्रिएट ना करो। आपको अगर गुस्सा आता है तो बाहर चले जाओ, इरिटेशन हो रही है तो बाहर चले जाओ, राइट? लेकिन घर की माहौल को चेंज मत करो, और अगर होता भी है तो उसको आप इमीडिएटली कन्वर्ट करो पॉजिटिविटी में, और पॉजिटिव सोचना शुरू करो, उसको आप ठीक कर लो, ठीक है, झगड़े सुलझा लो, पॉजिटिव और शांति बनाए रखो घर में, और हर एक चीज को सही तरीके से ट्रीट करो। जब आप ये ट्रीटमेंट चेंज कर दोगे तो आपका घर मंदिर बन जाएगा और आपके घर का पानी पंचामृत बन जाएगा और आप जो घर में खाना पकाते हो वो प्रसाद बन जाएगा। और मैं ये भी एक टिप देना चाहता हूँ कि जो भी यहाँ पे मेरे स्टूडेंट्स लेडीज हैं, होम मेकर्स हैं या फिर वर्किंग भी हैं, लेकिन घर में फिर भी आप खाना पकाते हो, खाना परोसते हो, तो आपको क्या करना चाहिए, आपको खाना बनाते वक्त एटलीस्ट चौकोरे से ही कि चौकोरे का चैंटिंग करना चाहिए, या फिर कोई ओम जाप जो आप बैकग्राउंड में लगा सकते हो वो करना चाहिए, या फिर कोई भजन या कीर्तन ऐसा सुनना चाहिए, या फिर कुछ अच्छी बातें दिमाग में इमेजिन करना चाहिए, संकल्प करना चाहिए कि ये जो खाना है ये खाना मेरे परिवार के लिए है और जब वो खाएंगे तो वो बहुत अच्छा महसूस करेंगे, पॉजिटिव महसूस करेंगे, इससे उनको स्वास्थ्य मिलेगा, इससे उनको सुरक्षा मिलेगा, ये खाना खा के मेरा परिवार खुशहाल हो जाएगा। ऐसा सोच के आप जब खाना बनाओगे और फिर आप उसको परोसोगे तो विश्वास कीजिए वो प्रसाद बन जाएगा। लेकिन मैं ये कतई नहीं कह रहा हूं कि आप मंदिर को रिप्लेस कर रहे हो, नहीं, मंदिर को रिप्लेस नहीं कर सकते, भगवान का कोई प्लेसमेंट नहीं ले सकता। ये जब भी आप जाएं वो अलग भाव है, वहां पे जाएं जरूर जब भी आपको जाना है, डेली जाते हैं, वीकली जाते हैं, मंथली जाते हैं, जो भी आपका एक प्रोसेस है, राइट। लेकिन जब आप घर पे हो तो मैं सिर्फ ये कह रहा हूं कि अगर आप इस तरीके से माइंड में अवेयर रहे, आपको हमेशा प्रेजेंट में रहना है। रेकी प्रिंसिपल्स आपने सुना है, आप डेली उसको प्रैक्टिस करते हैं कि सिर्फ आज के लिए मैं प्रेजेंट में रहूंगा, कि मैं चिंता नहीं करूंगा, ना पास्ट के बारे में ना फ्यूचर के बारे में, तो चिंता नहीं करनी है आपको, राइट। तो आपने प्रेजेंट में रहना है और प्रेजेंट में क्या करना है, सिर्फ पॉजिटिव बातें सोचनी है, कुछ अच्छी बातें कर सकते हैं, कुछ भजन लगा सकते हैं, कीर्तन लगा सकते हैं। शांति मिलनी बहुत जरूरी है। और जब आप शांत रहेंगे जो घर पे हैं, बाकी लोग अगर बाहर भी रहते हैं या कुछ और भी काम करते हैं तो उनको भी वो पॉजिटिविटी मिलेगी, वो पवित्रता मिलेगी, वो एक काइंड ऑफ you know एक होप मिलेगा, कॉन्फिडेंस मिलेगा, स्वास्थ्य मिलेगा, समृद्धि मिलेगी। ओके, अगर ये आप लोगों को समझ में आया तो जस्ट टाइप कीजिएगा कि क्या आप लोग इससे इत्तेफाक रखते हो। Do you really think that actually it is possible? सिर्फ थोड़ा सा सिर्फ माइंड को शिफ्ट करने की जरूरत है, राइट। इसमें बहुत सारा रॉकेट साइंस नहीं है।
ओके, रॉकेट साइंस नहीं है ये, सिंपल एक shifting of your thought process है। Just shift your thought process. Same situation है, सेम वही लाइफ है, आप वही हो, बाकी परिवार वही है, घर भी वही है, लोकेलिटी वही है, सिचुएशन वही है, लेकिन अब कल से जब आप ये काम करना शुरू करेंगे तो मुझे विश्वास है कि जब नेक्स्ट वीक मैं आपके साथ इस वीकली मास्टरमाइंड क्लास में बैठूँगा तो मुझे बहुत सारे अमेजिंग एक्सपीरियंसेस सुनने को मिलेंगे, सिर्फ और सिर्फ shifting of your thought process से, शिफ्टिंग ऑफ योर बिलीफ से। एंड आप अपने ट्रीटमेंट को चेंज कीजिए, अपने बिहेवियर को चेंज कीजिए कि आप जिन चीजों को सिर्फ चीज समझ रहे थे वो चीज नहीं है। और आप घर को जो कॉमन सोच रहे थे कि ये तो घर है, वो मंदिर है, डिफरेंस बहुत है, नहीं है डिफरेंस, बस आपका ट्रीटमेंट चेंज हो जाए तो उसे भी आप मंदिर जैसा बना सकते हैं, एटलीस्ट वो बेनिफिट्स ले सकते हो। और फिर जब भी आप मंदिर जाएँ सिर्फ और सिर्फ थैंक यू बोले, कुछ भी मांगने की जरूरत नहीं है, सब कुछ आपको ऑलरेडी दिया हुआ है ईश्वर ने, भगवान ने। बस थैंक यू बोलते जाइए, स्माइल करके दिखाइए, खुश होकर दिखाइए, ये रोना धोना कंप्लेन करना बंद कर दीजिए।